Are you not able to take decision quickly, easily and effectively? क्या आप कोई भी निर्णय आसानी से quickly और इफ़ेक्टिवली नहीं ले पा रहे हैं? तो आज का वीडियो ज़रूर से देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम dipaali है और आप सबका न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग की ये फ्री हिंदी वीडियो कोचिंग की सीरीज़ में स्वागत है। डियर फ्रेंड्स, आज हम लेसन नंबर 44 में सीखेंगे be a decisive with the help of anchoring technique. Now इसके लिए आपको करना क्या है डियर फ्रेंड्स कि जब आपको ऐसा लगता है कि आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं और आपको एंकर फायर करना है, वो भी anchoring technique की मदद से, तो हम जो ये पिछले, अ, तीन वीडियो से सीख रहे हैं एंकरिंग के बारे में, वैसे ये टोटल NLP के सारे वीडियो लेसन्स हैं, आपको सारे देखने चाहिए। आप देखे हुए हैं तो बढ़िया है, बट आप नए हैं और ये पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं सिर्फ इतना रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि जो एंकरिंग की सीरीज़ शुरू हुई है पिछले तीन वीडियो से, एटलीस्ट वो ज़रूर से देख लीजिए, लीजिएगा, तो आपको एंकरिंग के सब्जेक्ट थियोरी और प्रैक्टिकल और आर्ट एंड साइंस जो हमने डिस्कस किया है डिफरेंट एग्जाम्पल से और असाइनमेंट से, तो आपको समझ में आए। आप ऑलरेडी ये सीरीज़ देख रहे हैं तब I am sure आप एक्साइटेड है और रेडी है। आज ये एंकरिंग की टेक्निक्स की मदद से और ज़्यादा you know decision power आपका बढ़े, उसके लिए कितने लोग वैसे काफ़ी बार डिसीजन लेने में बहुत ही अनक्लियर होते हैं, क्लाउडेड होते हैं, confuse होते हैं, वो सभी लोगों के लिए ये anchoring technique काम आने वाली है। डियर फ्रेंड्स, इसके लिए करना क्या है, आपको सोचिए कि थिंक ऑफ अ टाइम, और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको ये जो हाथों के जोड़ होते हैं, जो, जो नकल कहते हैं हम, तो उसको हम यहाँ पर एंकर करेंगे। कोई भी जगह पर आप कर सकते हैं, जैसे नकल यानी जोड़ है ये वन टू कहीं से भी। सो आप यहाँ पर एंकर फायर करते हैं। हम वैसे डिफरेंट डिफरेंट एंकर हम अलग-अलग बातों के लिए फायर कर सकते हैं, इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, जो हम सीख रहे हैं पिछले काफ़ी वीडियो की सीरीज से। तो अभी हम क्या करेंगे कि डिसीजन के लिए जो हम quickly और इफेक्टिवली इजीली नहीं ले पाते हैं, sometimes almost the time confuse clouded होते हैं, तो हम यहाँ पर अब एंकर आज एस्टैब्लिश करेंगे, इंट्रोड्यूस करेंगे। उसके लिए क्या करना है, ऑफ कोर्स हर बार की तरह think of a time in your life when you felt totally decisive, यानी कि आप ऐसे कोई समय को सोचे आपके जीवन का जहाँ पर आपको लगता था कि आप बिल्कुल निर्णयात्मक थे, यानी वेरी क्लियर थे और quickly डिसीजन लिए थे। वैसी कोई सिचुएशन, चाहे छोटे-मोटे डिसीजन लिए हो, वन डे पिकनिक का, कोई, अ, एग्जाम के क्वेश्चंस या प्रिपरेशन का, कोई भी छोटा-मोटा decision in a day to day life का भी, उसको सोचे जब आप बिल्कुल decisive थे, निर्णयात्मक थे। Now step into that situations and fully associate to it.
पूरी तरीके से आँखें बंद करके वो पूरी सिचुएशन को देखें जब आप निर्णयात्मक थे एंड पूरा वो इवेंट के अंदर एसोसिएट हो जाइए। Associate fully it means now you know कि आप सुनो जो आप उस वक्त बोल रहे थे लोग और आप अपने आप को बोल रहे थे, आप उस वक्त कैसा महसूस कर रहे थे उसको महसूस कीजिए। आप उस वक्त की बॉडी लैंग्वेज क्या थी, आपकी ब्रीदिंग पैटर्न क्या थी, आपके फेशियल एक्सप्रेशन क्या था, वो सब कुछ दोबारा से रिकॉल करें एंड फुल्ली एसोसिएट हो जाए। लाइक like, आँखें बंद करके विजुलाइज करते हैं पूरी चीज़ को, आप visual, auditory, kinesthetically, you know taste and smell के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और जैसे ही आप पिक पर आते हैं तुरंत ही आप अपनी उंगली को स्क्वीज करें। कोई भी, जैसे आप ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। आपके जो उंगली के जो नकल है, नॉट उंगली बट जो नकल यानी जॉइंट है, सो जैसे this is generally we do और generally we do, and just वो पीक एक्सपीरियंस पे तुरंत ही आप फायर करें आपके एंकर को। Just do that with the peak experience. Just again याद करें वो ऐसा इंसिडेंट जहाँ पर आप बिल्कुल decisive थे, निर्णात्मक पोजीशन पे थे, fully associate into that moment and just squeeze your knuckle at the peak of the experience. So यहाँ पर और उसी वक्त मन में कुछ अपने बारे में आप बोले, यानी कुछ साउंड्स दे, यस और I am able to take decisions quickly and easily, yes I am able to take decisions quickly and easily. वैसे मन में बोलना है, आप अकेले हैं तो आवाज़ you know loudly voice करके भी बोल सकते हैं। एंड अब कोई ऐसा दूसरा कंटिन्यू आँखें बंद करते हुए कोई दूसरा ऐसा एक्सपीरियंस याद करें जहाँ पर भी आप अगेन निर्णायत्मक पोजीशन में थे, इजीली डिसीजन ले पाते थे, बिल्कुल confuse नहीं थे, क्लाउडेड नहीं थे। And you know build that as a stack करें अपने एंकर को, और जब वहाँ पर भी पिक सिचुएशन में आए अगेन वही उंगली को वैसे ही दबाए, जो नकल को वैसे ही दबाए जैसे पहले आपने प्रेशर दिया था, और उस वक्त जो आपने अपने कोई वॉइस का यूज़ किया था, कोई शब्द का यूज़ किया था, स्टेटमेंट या सेंटेंस का, एग्जैक्ट वही स्टेटमेंट बोले। या तो yes yes I am able to take the decision easy and quickly, जो भी आपने बोला है, आप अपनी लैंग्वेज में भी बोल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है इंग्लिश है, हिंदी में, गुजराती, मराठी और आपकी जो भी लैंग्वेज है, राइट, और English, whatever comfortable for you. So first step आपको याद करनी है ऐसी पावरफुल सिचुएशन जहाँ पर आप बिल्कुल decisive थे, निर्णात्मक थे, और वो पिक सिचुएशन में आपको इंट्रोड्यूस करना है आपका एंकर जो यहाँ पर हम नकल को यहाँ पर स्क्वीज कर रहे हैं और साथ में कोई सेंटेंस या वर्ड को ऐड कर रहे हैं जो आप बोलते वक्त आपको और ज़्यादा मोटिवेशन रहे आप, it's like affirmations, right? So you are adding this affirmations और one single word to push you, you जिससे आपको पावरफुल स्टेट में, रिसोर्सफुल स्टेट में वो शब्द लेके आए। देन उसको स्टैक करें with the different two to three और इवेंट को ऐड करते हुए हर बार आपकी नकल को एग्जैक्ट वही नकल को स्क्वीज करे और वैसे ही प्रेस करे और उसी वक्त शब्द को बोले। Now you are master on it, you have learn it. And जैसे ही ये आपका एंकर्स, बहुत सारे एंकर्स आपने स्टैक कर लिए हैं, you have stacked all this anchor in this pick situations, think about the decision you need to make जिसमें आप confuse है। अब वो फ्यूचर और प्रेजेंट के डिसीजन है जो आप क्लियर नहीं है, नहीं ले पा रहे हैं, वो डिसीजन को सोचना शुरू करें और उसके बारे में और क्या-क्या जानकारी है जो आपको जाननी जरूरी है वो भी सब सोचे एंड स्क्वीज करते रहे। और आपने जो डिसीजन के स्टेट में है, जो आपने पास्ट रिसोर्स में से आपने स्क्वीज किया है, जहाँ एंकर हो चुका है कि you are very much decisive, आप आसानी से निर्णय ले पाते हैं because you have fired anchor here and you have established introduce here और उसको कॉन्स्टेंटली फायर कर रहे हैं, सपोज लाइक दिस और लाइक दिस एनीथिंग, एंड कोई एक जो उंगली है वही उसी को कंटिन्यू करना है आपको, वही नकल को, पर्टिकुलर फिंगर की नकल को, जोड़ को जिसको कहते हैं। एंड आप उसी वक्त अब जो डिसीजन लेना है उसके बारे में सोचे और इसको कंटिन्यू करते रहे, फायर करते रहे एंड देखे थोड़ी देर के बाद just come back, fire off कर दीजिए, यानी कि छोड़ दीजिए हाथ को, कहीं दो तीन ऐसी डिफरेंट आउट ऑफ ट्रैक सोचिए, यानी मोबाइल में कुछ सोशल मीडिया अपडेट्स या कुछ दूसरे कोई स्टेट में चले जाइए एंड अगेन चेक करें, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट. अब आपके वही नकल को दोबारा स्क्वीज करके देखे वही प्रेशर से और वो वर्ड को साथ में यूज़ करें। क्या आपको ऐसा कॉन्फिडेंट फील हो रहा है? आपको लगता है कि आप अब आसानी से डिसीजन ले पा रहे हैं? Now think about this topic की जो सब्जेक्ट के ऊपर आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, to be और not to be, should do और शुड नॉट डू, जो भी आपका हो सकता है सब्जेक्ट, टाइम बीइंग होगा या तो लाइफ टाइम के लिए कोई ऐसा डिसीजन लेना है। डिसीजन मेकिंग decisive होना सबसे इम्पॉर्टेंट बात है और बहुत लोग confuse होते हैं और इतना सोचते हैं too much analysis like paralysis और फिर वो कुछ नहीं कर पाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आर्ट है and that's why I have taken this कि प्लीज़ यूज़ दिस एंड आप याद रखने हैं वो फाइव स्टेप्स कि आपको एग्जैक्टली वैसे ही रेप्लिकेट करना है, तभी वो फायर एक्टिवेट होगा। हमने स्विच प्रेस करते हैं, दबाते हैं हमारे रूम की, तो एग्जैक्ट उसके वायरिंग अच्छे से किए होते हैं तो ही वो इलेक्ट्रिसिटी हमारे रूम में थ्रू दैट स्विच ऑन आती है और हम लाइट यू नो एक्सपीरियंस करते हैं, you know light in room.
So it is like that. आपको प्रोसेस जो स्टेप्स है फाइव स्टेप्स वो ऑफ कोर्स प्रॉपरली करने हैं। असाइनमेंट ये है try this with three people and why not आपके खुद के पर भी तो ट्राई करना है। Do this assignments and post your queries और please share your experience and इसको ठीक करना ना भूले, इसको स्टैक करना ना भूले। आपने जो भी इंट्रोड्यूस uh, किया है, जैसे भी आपने इंट्रोड्यूस किया है, आपका decisive के लिए डिसीजन लेने की जो क्षमता आपने बनाई है, जो भी एंकर को इंट्रोड्यूस करते हुए, उसको स्टैक करना ना भूले, उसको थिक करना ना भूले। Dear friends, as usual I am telling you कि मैंने NLP की एक वर्कबुक भी बनाई है। It's a mini workbook. So आप चाहे तो ये वर्कबुक को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो भी सारी पीपीटीज़ आप मैं बनाती हूँ, बहुत मेहनत से बनाती हूँ पीपीटी और उसकी इमेजेस को ढूंढना एंड ऑल स्टफ, आपको चाहिए तो आप ये भी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ जाके साइन अप करें। It's absolutely free and ये मेरे एफर्ट्स आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ रेट करें, रिव्यू करें मेरी गूगल प्रोफाइल और फेसबुक प्रोफाइल को एंड लाइक करें। और आज पहली बार आप आए हैं तो मेरी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करी है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत सारे फ्यूचर में भी वैसे वीडियोस और ऐसे डिफरेंट टॉपिक मैं अपलोड करने वाली हूँ। So you will be notified. आप बेल आइकॉन बजाना भी ना भूलें। Thank you so much. Stay blessed and be a decisive. निर्णायत्मक बनते रहे और कॉन्फिडेंट रहे। Best wishes dear friends. Thank you once again.